हे दोस्तों, welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, अपस्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में आपको DEMAT account ओपनिंग के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करके लिंक पे क्लिक करना है और DEMAT account ओपन करके आप TRADING कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज है फर्स्ट DECEMBER और कल यानी सेकेंड DECEMBER से BURGER KING IPO का ओपनिंग होने जा रहा है अप्लाई के लिए। तो दोस्तों चलिए अभी इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि BURGER KING IPO का आज की डेट का grey market premium यानी डब्बा बाजार पे कितने भाव पे चल रहा है ये हम जान लेंगे, और उसके साथ साथ उसके ऊपर बेस करके हम ये भी देख लेंगे कि, अ, BURGER KING IPO का listing price अप्रॉक्सीमेटली कितने प्राइस पे हो सकता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों सबसे पहले हम चेक कर लेंगे कि BURGER KING IPO का आज की डेट का GMP यानी grey market premium कितना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट DECEMBER 2020 यानी ये आज का डेट है, बारह बज के तीस मिनट दोपहर का ये लेटेस्ट अपडेट है GMP का। उसके ठीक नीचे आप GMP आप देख सकते हैं छब्बीस रुपये पर शेयर का प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट पे। यानी कल थर्टीथ नवंबर को BURGER KING IPO का GMP था थर्टी फोर रुपीज़ और आज वो बहुत ही ज़्यादा घट के हो गया है ट्वेंटी सिक्स रुपीज़। यानी BURGER KING IPO का इशू प्राइस है, अ, सिक्सटी रुपीज़ पर शेयर और उसके ऊपर ट्वेंटी सिक्स का GMP चल रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि अगर आप परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करोगे तो फोर्टी थ्री परसेंट का प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट पे, जो कल यानी थर्टी नवंबर तक था छप्पन परसेंट तक, और आज आप देख सकते हैं लगभग दस परसेंट से भी ज़्यादा, तेरह परसेंट के करीब यहाँ पे घट गया है प्रीमियम, घट के हो गया फोर्टी थ्री परसेंट। तो दोस्तों इसी प्रीमियम के साथ अगर लिस्ट हुआ तो लिस्टिंग डे में आपको ऑलमोस्ट एट्टी सिक्स के आसपास लिस्टिंग प्राइस देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों अब बात आता है क्या हम अप्लाई करें या ना करें। इसलिए मैंने हमेशा जब BURGER KING IPO का मैं रिव्यू कर रहा था और उसके बाद जब कुछ इंपॉर्टेंस की फैक्टर के ऊपर भी वीडियो बनाया था, तब आपको सजेस्ट किया था कि आप जल्दबाजी ना करिए, जल्दबाजी ना करके फ-, मतलब जल्दबाजी करके फर्स्ट डे या सेकेंड डे में अप्लाई मत करना, आप थर्ड डे तक वेट कीजिए। सेकेंड डे का पहले सब्सक्रिप्शन देख लीजिए कि सेकेंड डे तक BURGER KING IPO में कितना सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है, क्या बड़े प्लेयर्स इंटरेस्ट दिखा रहे हैं यानी बड़े प्लेयर्स अप्लाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। उसके बाद थर्ड डे एक या डेढ़ बजे के बाद आप उसमें अप्लाई करना, और उसके साथ साथ आपको तो GMP अपडेट ऑलवेज रखना है क्योंकि GMP के ऊपर आपका listing gain बहुत डिपेंड करता है।
तो ये सब कुछ पॉइंट आपको देखना पड़ेगा, उसके बाद आप यहाँ पे अप्लाई करना। तो इसी तरह के समझदारी के साथ आपको अप्लाई करना है। और उसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि बर्गर किंग जो कंपनी है वो कंपनी एक लॉस मेकिंग कंपनी है। बस अगर ये आईपीओ अगर अच्छा खासा listing gain भी आपको देता है तो वो सिर्फ इसीलिए देगा क्योंकि बर्गर किंग का एक बहुत बड़ा ब्रांड नाम उसके साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। इसको छोड़ के और कोई बात खास बात नहीं है। तो दोस्तों ये था आज के डेट का GMP एंड आपको क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए वो भी मैं आपको बता दिया। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल के साथ जुड़ा रहना ज़रूर। और दोस्तों इस तरह का एक वीडियो मैं हर रोज़ इस चैनल के ऊपर अपलोड करूंगा ताकि आपको जितने भी अनलिस्टेड आईपीओ है सारी आईपीओस का grey market premium पता चल जाए, अप टू डेट हो जाए आप। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।